गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट आज हम पढ़ेंगे संज्ञा। इससे पहले हम भाषा, शब्द और वाक्य पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे संज्ञा। Lesson number four page number fourteen आप सभी ओपन करो पेज नंबर फोर्टीन और देखो ध्यान से, आज हम पढ़ेंगे संज्ञा। क्या होता है संज्ञा बच्चों? संज्ञा। संज्ञा जो हमें किसी भी वस्तु या प्राणी, स्थान, गुण, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा किसे कहते हैं बच्चों? किसी प्राणी, वस्तु, स्थान, गुण आदि के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। नाम प्रकट करने वाले शब्द को संज्ञा कहते हैं। जैसे यहाँ पे पिक्चर्स में ध्यान से आपको देखना है कि संज्ञा शब्द कौन कौन से हैं। ये बच्चा है जो पिक्चर बनी हुई है, ये बच्चा क्या कर रहा है? फुटबॉल खेल रहा है। तो यहाँ क्या हो गया इसका सेंटेंस? बच्चा फुटबॉल खेल रहा है। तो इसमें बच्चा और फुटबॉल क्या हो गया? संज्ञा शब्द। यह एक चम्मच है। तो चम्मच क्या हो गया इसमें? संज्ञा। यह एक चम्मच है। कुत्ता भौंक रहा है। कुत्ता क्या हो गया इसमें? संज्ञा। यह एक आम है। यह एक आम है। आम क्या हो गया इसमें? संज्ञा शब्द। बिल्ली बैठी है। तो बिल्ली क्या हो गई इसमें? संज्ञा। इसके हाथ में गुड़िया है। इसके हाथ में गुड़िया है। गुड़िया क्या हो गया इधर? संज्ञा शब्द। यह डाकिया है। यह डाकिया है। डाकिया यहाँ क्या हो गया? संज्ञा शब्द। क्योंकि इसमें प्रत्येक प्रत्येक सेंटेंस में किसी में किसी किसी न किसी रूप में सबका नाम आया है, चाहे वो वस्तु हो, व्यक्ति हो या स्थान हो या फिर कोई गुण या अवस्था हो, तो सबके नाम कुछ न कुछ आया है। तो किसके, तो हमें इनको संज्ञा शब्द के नाम से जाना जाएगा। तो संज्ञा क्या होता है बच्चों? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी या गुण भाव आदि के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। किसी का भी जो भी नाम होता है वह क्या होता है? संज्ञा शब्द। तो वह चाहे किसी वस्तु का नाम हो, चाहे स्थान का नाम हो या कोई गुण या अवस्था का नाम हो, तो उसे हम संज्ञा के नाम से जानते हैं। इसमें सब भी जो भी पिक्चर्स दिए हुए थे उसमें किसी ना किसी के रूप में यह सब सारे संज्ञा शब्द है। तो जैसे यहाँ चम्मच है तो ये भी वस्तु का नाम है। कुत्ता है, यह यह क्या है? कुत्ता क्या है? यह भी एक प्राणी का नाम है जो सांस लेते हैं। और यह एक फूल, फ्रूट फ्रूट का नाम है, फल का नाम है, आम। तो ये भी एक वस्तु हो गई। बिल्ली ये भी एक जीव है।
यह पोस्टमैन, ये भी एक व्यक्ति का नाम है। तो इसी प्रकार हमें समझ में आया कि संज्ञा किसे कहते हैं। तो किसी भी व्यक्ति का नाम हो, चाहे वस्तु का नाम हो, गुण या भाव हो, अवस्था हो, जो भी हो, वह क्या कहलाता है? संज्ञा शब्द कहलाते हैं। तो ठीक ठीक इसी प्रकार हम नेक्स्ट पेज पे देखेंगे, पेज नंबर फिफ्टीन पे, जिनमें प्राण होते हैं, जो सांस लेते हैं, वे प्राणी होते हैं। अपन को यहाँ इस पेज से देख के यहाँ पे फिल करना है कि जो सांस लेता है वो कौन कौन होता है। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया गाय, बिल्ली, बकरी, घोड़ा, ऊँट। इसके अलावा और भी बहुत से प्राणी ऐसे हैं जो सांस लेते हैं। तो ये क्या हो गए? प्राणियों के नाम। तो वस्तुओं में प्राण नहीं होते, वे सांस नहीं लेते, उनके नाम क्या हो गए? वस्तुओं के नाम। जैसे कुछ भी हो सकता है। मैंने जैसे यहाँ लिख दिया टीवी, मेज, कुर्सी, पुस्तक, और भी कुछ भी अपन नाम लिख सकते हैं अपने हिसाब से, चम्मच, आम, गुड़िया, ये सब वस्तुओं के नाम अपन अपने मर्जी से भी लिख सकते हैं। मैंने आपको एग्जाम्पल के यहाँ लिख के बताया है, जैसे टीवी, मेज, कुर्सी, पुस्तक। नेक्स्ट इसी प्रकार हम बढ़ेंगे, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ भारत मेरा देश है, मुझे अपने देश पर गर्व है। यह मेरा विद्यालय है, मैं यहाँ पढ़ता हूँ। यह चिड़ियाघर है, यहाँ पशु पक्षी रहते हैं। तो जो भी ये, ये जो गुलाबी कलर में यहाँ लिखा हुआ है, ये सब क्या है बच्चों? संज्ञा शब्द है। क्या है ये? संज्ञा शब्द। ये स्थान का नाम बता रहे हैं कि यह मेरा विद्यालय है, यह चिड़ियाघर है। भारत एक देश का नाम है और यह शब्द सब बता रहे हैं यहाँ पे। तो ये इस क्वेश्चन में दिया हुआ आपके यहाँ पे ऊपर के चित्रों को देखकर उसमें दर्शाए गए स्थानों के नाम लिखो। यहाँ पे लिख दिया जैसे पिंक वाला जो भी है ये सब संज्ञा शब्द है। यहाँ पे लिख दिया भारत, दूसरा विद्यालय, तीसरा चिड़ियाघर। ठीक ठीक इसी प्रकार प्रसन्नता सबको अच्छी लगती है, कमजोरी और बुढ़ापा छलने भी नहीं देते। लड़के की लंबाई अधिक है। तो इनमें क्या बताया गया बच्चों? गुण और अवस्था के बारे में बताया गया है कि वो कैसा है। प्रसन्नता सबको अच्छी लगती है, हमेशा खुश रहना सबको अच्छा लगता है। कमजोरी और बुढ़ापे में हम हमको चलने नहीं देते। तो ये सब क्या है? गुण और अवस्था के बारे में बताया जा रहा है कि वह किस अवस्था में और क्या गुण है उसमें। गुण तो हो गया प्रसन्नता और ये अवस्था हो गई। तो लड़के की लंबाई अधिक है। तो ये ऊपर के चित्रों को देखकर उनमें दर्शाए गए गुण अवस्था के नाम लिखने हैं। तो ये जो पिंक कलर की है इसमें ये क्या है, इसका प्रसन्नता सबको अच्छी लगी, ये भी संज्ञा शब्द है। तो यहाँ पे लिख दिया प्रसन्नता, कमजोरी, बुढ़ापा, लंबाई। अब संज्ञा की डेफिनेशन भी इधर मैंने दो बार तो तीन, दो तीन बार तो मैंने आपको बता दी है, फिर से मैं आपको बताऊंगी। परिभाषा दी हुई है संज्ञा की, किसी प्राणी, वस्तु, स्थान, गुण, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं।
तो आपको मैंने इससे पहले बताया है कि किसी का भी जो भी प्राणी हो, वस्तु हो, स्थान, गुण, भाव जो भी हो, उनका जो भी नाम होता है उनको हम क्या कहते हैं बच्चों? संज्ञा शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? संज्ञा शब्द। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। अब आपके आसपास मनुष्य, पशु, पक्षी आदि रहते हैं, उन सभी के भी कुछ न कुछ नाम जरूर होते हैं। तो आप आपके आसपास सदैव कुछ न कुछ वस्तुएं रहती है, उनके नाम होते हैं। प्राणियों और वस्तुओं में गुण तथा विभिन्न अवस्थाएं जैसे लंबाई, चौड़ाई आदि होती है, ऐसी अवस्थाओं के नाम होते हैं। तो किसी का किसी जो भी कोई भी भले वस्तु का नाम हो, प्राणी का नाम हो, गुण हो, कोई भी अवस्था हो, उसे सबके कुछ न कुछ नाम जरूर होते हैं। तो किसी का भी नाम बताने वाले शब्द को हम संज्ञा कहते हैं, चाहे वह व्यक्ति का हो, प्राणी व्यक्ति का हो, चाहे गुण हो, दोष हो, स्थान हो, भाव हो, उसे हम संज्ञा के नाम से जाना जाता है। तो आज हमने पढ़ा संज्ञा। तो संज्ञा के बारे में आपको अभी ठीक से समझ में आ गया होगा। अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप मुझे पूछ सकते हो। तो यहाँ पे अपन लिखेंगे इसकी डेफिनेशन अभी, संज्ञा की परिभाषा। तो संज्ञा किसे कहते हैं बच्चों? किसी प्राणी, किसी प्राणी, वस्तु, स्थान, गुण या गुण, भाव आदि के नाम को, आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा की परिभाषा ठीक से देखो फिर से, किसी प्राणी, वस्तु, स्थान, गुण, भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो आज संज्ञा के बारे में पढ़ा हमने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ख वाला, चार मित्रों के नाम लिखने लिखने हैं। तो आप अपने मित्र कोई भी हो उनके चार नाम अपने अपने अकॉर्डिंग लिखना है। ये क्वेश्चन आपको खुद से करना है। क्वेश्चन नंबर ग, नीचे दिए गए वाक्यों में संज्ञा शब्द भरना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका, विपुल मेरा, ये खाली जगह दी हुई इधर है लिखा हुआ है, तो क्या लिखेंगे इधर? विपुल मेरा मित्र है। ये क्या है? संज्ञा शब्द। हम खेलने के लिए कहाँ जाते हैं बच्चों? मैदान। हम खेलने के लिए मैदान में जाते हैं। डैश खाली जगह, आकाश में उड़ रहे हैं। क्या उड़ रहे हैं? आकाश में क्या उड़ता है बच्चों? पक्षी। पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं। तो ये क्या है? पक्षी संज्ञा। तो पक्षी क्या हो गया यहाँ पे? संज्ञा शब्द हो गया। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन, मेरी खाली जगह जी भोजन बना रही है। भोजन कौन बना रहा है? मेरी माता जी भोजन बना रही हैं। तो माता यहाँ पे संज्ञा शब्द हो गया।
आकाश में काले काली जगह गिर आए हैं। क्या गिरते हैं आकाश में? बादल। आकाश में काले बादल गिर आए हैं, तो बादल यहाँ पे संज्ञा शब्द हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञा शब्द को छांटना है। बर्फ में ठंडक होती है, तो बर्फ यहाँ पे क्या हो गया? बर्फ और ठंडक, ठंडक अपन को महसूस होती है, ये भी गुण और अवस्था के श्रेणी में जाना जाता है। बर्फ किसी थिंग्स के नाम से जाना जाता है, तो बर्फ में ठंडक होती है, तो यहाँ पे बर्फ और ठंडक संज्ञा शब्द हो गया। मेज लकड़ी से बनती है, दोनों वस्तुओं के नाम है मेज और लकड़ी। वह एक हाथी लाया है, हाथी एक जानवर का नाम है, तो ये भी संज्ञा शब्द हो गया, हाथी। आग में गर्मी होती है, आग में गर्मी होती है, तो आग और गर्मी संज्ञा शब्द हो गए। तो ठीक इसी प्रकार हमने इस चैप्टर को जाना। अब संज्ञा शब्द फिर से मैं एक बार बताऊंगी, संज्ञा किसे कहते हैं? किसी प्राणी, वस्तु, स्थान, गुण, भाव आदि के आदि के नाम को हम संज्ञा के नाम से जानते हैं। तो किसी का भी नाम हो, चाहे व्यक्ति हो, वस्तु हो, स्थान हो, गुण, भाव कुछ भी हो, उसको हम संज्ञा के नाम से ही जानते हैं। और प्रत्येक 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 वस्तु का कुछ न कुछ नाम जरूर होता है, चाहे वो मनुष्य हो, पशु पक्षी हो, सभी के नाम जरूर होते हैं। आपको कुछ भी डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हो। धन्यवाद।